हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं Fyers पे ऑटो स्ट्राइक प्राइस की वीडियो बना रहा हूँ कि ऑटो स्ट्राइक प्राइस का सेंटेक्स आप कैसे जनरेट करेंगे अगर आप ऑप्शन में काम करते हैं और ऑटो स्ट्राइक प्राइस बिड कैसे लगाएंगे। सबसे पहले मैं ऑटो स्ट्राइक प्राइस का कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा ट्रेडिंग व्यू पे ऑप्शन का चार्ट नहीं है, पर काफ़ी लोग हमारे पास ऑटो स्ट्राइक प्राइस पे काम कर रहे हैं। ऑटो स्ट्राइक प्राइस क्या होता है थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ। जैसे कि ये प्राइस चल रहा है अभी इसका तेईस हजार एक सौ साठ, तो अभी आपको क्या करना है, जैसे ही ये पोजीशन ट्रिगर हो, जैसे ही किसी भी इंडिकेटर से या हॉरिजॉन्टल लाइन से ये चीज ट्रिगर हो, तो ये इसका प्राइस गेट करेगा और उस प्राइस का जो नियरेस्ट होगा उस पर ये बिड लगा देगा। और ये कैसे लगाएगा थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। ये वीडियो थोड़ी सी लेंथी बनने वाली है तो थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा कि ये कैसे लगाता है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज समझा दूं, ये मैं बैंक निफ्टी के अकॉर्डिंग समझा रहा हूं। सबसे पहले हम सेंटेक्स पे चलते हैं और ये Fyers के अकॉर्डिंग और बैंक निफ्टी के अकॉर्डिंग समझा रहा हूँ। वैसे ये चीज़ें सब में सेम काम करती है और बस ये Alice blue पे ऑटो स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन नहीं है क्योंकि वहाँ सिंबल नहीं होता, और बाकी जगह पे सभी सेम काम करती है। तो हम ऑटो स्ट्राइक प्राइस पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ दो ऑप्शन होते हैं, विदाउट क्लोज और विद क्लोज। सबसे पहले इसका मतलब समझा देता हूँ। विदाउट क्लोज का मतलब ये है कि आप जो भी बिड लगा रहे हो वो ओनली बिड लगेगी आपकी, मतलब वो बाय हो जाएगा जो भी आप ऑटो स्ट्राइक प्राइस बाय करना चाहते हो। और विथ क्लोज ये है कि आपकी पुरानी पोजीशन क्लोज होगी और नई पोजीशन लगेगी। तो पुरानी पोजीशन में ये आएगा कि सारी जितनी भी आपकी पुरानी पोजीशन होगी सब क्लोज हो जाएगी। अगर आप इस सिंटेक्स को जनरेट कर रहे हो तो एक चीज का ध्यान रखना है कि आपकी Fyers में और कोई पोजीशन ऑन ना हो, नहीं तो ये सबको क्लोज कर देगा और नई पोजीशन ऐड कर देगा। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। सबसे पहले दिखाता हूँ विदाउट क्लोज। विदाउट क्लोज का मतलब हम जो ऑटो स्ट्राइक प्राइस लगा रहे हैं उस पर बिड लगाएगा। तो हम विदाउट क्लोज पे क्लिक करते हैं। अब ये हमसे पूछ रहा है कि आप करना क्या चाहते हो, कॉल बाय करना चाहते हो, पुट बाय करना चाहते हो। हम कॉल बाय करना चाहते हैं। अब ये हमसे पूछ रहा है भाई ट्रेडिंग सिंबल बताओ, किस ट्रेडिंग सिंबल में आप काम करना चाहते हो। तो अभी हम ऑटो स्ट्राइक प्राइस कर रहे हैं तो हमें हमें खुद को ट्रेडिंग सिंबल नहीं पता, पर हमें ये पता है कि वो कौन से महीने की है, ए, ए, कौन सी एक्सपायरी है और कौन सा सिंबल है। तो हम क्या करेंगे, Fyers पे जाएंगे। मैं Fyers के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। और Fyers पे जाने के बाद मैंने एक ऑर्डर रिजेक्ट करा रखा, आपको रिजेक्ट के अंदर ये दिख रहा होगा। तो रिजेक्ट के अंदर जाके मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ इस सिंबल को, और इसके अंदर स्ट्राइक प्राइस को छोड़ दूंगा और पीछे से कॉल को छोड़ दूंगा। बस मैंने खाली जो कॉपी करा है बैंक निफ्टी दो हजार, आ, मतलब, दो हजार बीस की, और ये जो ये डेट वगैरह है मुझे नहीं पता ये क्या है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। आपके सामने कॉपी कर लिया, इधर गया और सेंटेक्स में जाके इसे डाल दिया। तो ये पीछे का क्या है ये इतना तो मुझे समझ आ रहा है कि ये दो, ये जो ट्वेंटी लिखा है I think ये दो हज़ार बीस होगा, जो भी है मुझे नहीं पता। बस मैंने इसमें स्ट्राइक प्राइस छोड़ दिया कि जो स्ट्राइक प्राइस है वो हमें डायनेमिक चाहिए, जो भी हमारा नियरेस्ट हो। तो मैंने इस चीज़ को छोड़ दिया, आगे आगे का ये डाल दिया है। तो जो स्ट्राइक प्राइस की वैल्यू होती है, जो नंबर होते हैं उसे छोड़ा है और पीछे का सीई और पीई जो Call और पुट लिखा होता है वो छोड़ा, ये सिंबल मैंने डाल दिया। अब ये एनएफओ के अंदर आता है, एनएफओ सिलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी इसकी 25 होती है, 25 सिलेक्ट करेंगे। बाय करना चाहते हैं ये सिलेक्ट करेंगे, मार्केट ऑर्डर पे काम करना चाहते हैं, इसमें मार्केट ही ऑर्डर है। और उसके बाद ये मैं आपको बता दूं, auto strike price only for regular order में लगती है, कवर और ब्रैकेट में नहीं लगती, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। इंट्राडे में करना चाहता हूं, अब इंट्राडे में करने के बाद इनने पूछा नियरेस्ट, तो बैंक निफ्टी इसके अंदर नियरेस्ट 50 नहीं होता, 10 नहीं होता, इसलिए 100 होता है, तो मैं 100 चूज करूंगा। 100 चूज करने के बाद यहाँ पर कैलकुलेशन है, CL का मतलब है कैलकुलेशन। कई बार क्या होता है मैं आपको दिखाऊं एक बार, जैसे कि इसका जो ऑटो स्ट्राइक प्राइस आएगा 23,200 आएगा नियरेस्ट। अब मुझे प-, अ, करना है कि भाई 23,200 की स्ट्राइक प्राइस को बाय नहीं करना, मेरे को 100 नीचे बाय करना है, 23,100 की स्ट्राइक प्राइस को बाय करना है, तो then मैं इधर 100 डालूंगा कि भाई 100 माइनस करूंगा कि भाई जो भी मेरा स्ट्राइक प्राइस है उससे 100 नीचे की स्ट्राइक प्राइस लगे। अगर मैं ऊपर की चाहता हूं तो प्लस कर दूंगा कि 100 ऊपर की लगे, जो वैल्यू डालोगे उसके ऊपर और नीचे की होगी। अगर मैं 200 डाल दूंगा तो ये दो तेईस हजार पे लगेगा, अ, अगर मैंने माइनस कर रखा है और प्लस कर रखा है तो 23,400 पे लगेगा क्योंकि 200 डाल रखा है। तो ये कैलकुलेशन होती है ऊपर नीचे करने के लिए। अभी के लिए मैं आपको इसको जीरो कर देता हूँ। जीरो करने के बाद इसे प्लस माइनस कुछ भी एक करना जरूरी है। तो अब ये नियरेस्ट प्राइस लेगा। अब नियरेस्ट के अंदर मैं थोड़ा सा समझाता हूँ, मैंने ये कोड जनरेट कर लिया। कोड जनरेट करने के बाद मैं ट्रेडिंग व्यू पे जाता हूँ और यहाँ पर इंडेक्स के अंदर आप किसी भी चार्ट के अंदर डाल सकते हो, वो आपकी मर्जी है, उसी का नियरेस्ट लेगा। तो अब मैं इधर टैग लिख देता हूँ। टैग के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हो टैग के बदले, पर मैं टैग लिख रहा हूँ जिससे आपको आइडिया लगे, और मैं इसे ऐड कर देता हूँ। इसे ऐड करने के बाद मैं क्रिएट कर देता हूँ। क्रिएट करने के बाद मेरा ये अलर्ट्स बन गया, ऊपर इस लाइन पे अलर्ट्स बन गया है। जैसे ये ट्रिगर होगा, जो इसका प्राइस चल रहा होगा उसकी नियरेस्ट वैल्यू उठा लेगा। अब नियरेस्ट वैल्यू का थोड़ा सा मैं बता दूं, अगर 50 से ऊपर है तो जैसे 51 है तो ये पूरा 100 उठाएगा, अगर 50 से नीचे मतलब 49 है तो ये नीचे की उठाएगा। तो अभी ये वैल्यू चल रही है 23,176, मतलब 80 के आसपास चल रही है, तो इसका स्ट्राइक प्राइस 23,200 उठाएगा क्योंकि हमने कैलकुलेशन में कुछ नहीं डाला। अगर ये तेईस हजार one ninety four, one ninety, one ninety nine चल रही होती, सॉरी 149 चल रही होती, तो then ये 23,100 उठाता। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना। मैं जैसे इसे ट्रिगर कराऊंगा, अभी मेरे पास, अ, Fyers में बैलेंस नहीं है जिससे मैं Call पुट बाय कर सकूं, तो इधर रिजेक्ट होगा ऑर्डर और कौन सा स्ट्राइक प्राइस का होगा वो मैं आपको दिखा देता हूं। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं इसे ट्रिगर कराने जा रहा हूं। तो मैं ट्रेडिंग व्यू पे गया और मैंने इसे ट्रिगर कराया। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा इधर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया और इधर मेरा ऑर्डर लग जाएगा। वो बैक एंड में लगा है और रिजेक्ट हो गया। रिजेक्ट ऑर्डर रिफ्रेश करने पे इश्यू होते हैं, ये Fyers की एक प्रॉब्लम है। तो अभी के लिए मैं इसे रिफ्रेश करता हूं, इस पे क्लिक करा, सेटिंग के आइकन पे रिफ्रेश ट्रेडिंग डिटेल करा, तो आप देखोगे 23,200 की Call को इनने उठा लिया है। 23,000 की 200 की Call इसलिए उठाई क्योंकि इसका नियरेस्ट 200 था, 180 पे चल रही थी और 50 से ऊपर होगा तो क्या होगा, 200 आ जाएगा, मैंने आपको बताया था। अगर 50 से नीचे होगा तो 100 आ जाएगा, तो नियरेस्ट 200 उठाई। पर मैं चाहता हूं कि हाँ भाई ये है ना 100 नीचे उठाए, जो भी स्ट्राइक प्राइस आए, जैसे अभी स्ट्राइक प्राइस है 200, इसका भी 100 माइनस कर दे, तो मैं इधर जाऊंगा और इधर जाने के बाद 100 डाल दूंगा, 100 क्या 200 डाल देता हूं जिससे 200 नीचे लगाए और माइनस कर दूंगा क्योंकि मेरे को नीचे लगानी है, और जनरेट कर दूंगा। जैसे मैंने जनरेट करा सेंटेक्स जनरेट हो गया। अब मैं दोबारा से इसको ट्रिगर कराता हूं आपके सामने, तो ये मैं ट्रिगर कराने जा रहा हूं। आप किसी भी इंडिकेटर से ट्रिगर करा सकते हो, मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ले रहा हूं, तो मैंने ये सेव करा। अब ये क्या करेगा, अभी का अब अगर हम इसका प्राइस देखिए 176 चल रहा है, 23,176, तो ये 200 नियरेस्ट प्राइस आएगा, उसमें से ये 200 माइनस कर देगा तो 23,000 पे हमारा ऑर्डर लगेगा जो कॉल का बाय का है। तो मैं आपको दिखा देता हूं। तो मैंने जैसे ही इसे ट्रिगर कराई, यहाँ अलर्ट्स आएगा, वेट करते हैं, ये अलर्ट्स आया। और अब हम इधर जाएंगे तो जैसे आपको पता है इधर ऑर्डर बैक एंड में लग गया पर दिखेगा नहीं, तो इसके लिए हमें इधर करके रिफ्रेश करना पड़ेगा। रिफ्रेश करा तो ये देखिए 23,000 की इनने वो उठाई, नियरेस्ट उठाई, क्योंकि हमने 200 माइनस कर रखा था। इसी तरीके से आप कॉल पुट को मैनेज कर सकते हो। एज एग्जांपल के लिए मैं चाहता हूं कि भाई ट्रेडिंग सिंबल पे गया, अब मैं इसको जीरो कर देता हूं और जीरो करने के बाद माइनस प्लस कुछ भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, ये कंपलसरी है। जीरो कर दिया कि नियरेस्ट उठाए, मेरे को ऊपर नीचे नहीं चाहिए, और मैं पुट कर देता हूं कि भाई मेरे को पुट चाहिए। अब मैं इसे सेव कर दे, जनरेट कर देता हूं और इसे मैं ट्रिगर कराने जा रहा हूं वापस। तो आपको दिखाऊंगा, जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा इस चीज को तो यहां पर क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा, पहले अलर्ट्स देख लीजिए, अलर्ट्स जैसे ही आता है ये अलर्ट्स आ गया और इधर ऑर्डर लग चुका है, पर वो हमें दिख नहीं रहा क्योंकि रिफ्रेश करना पड़ेगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, Fyers के अंदर ये प्रॉब्लम है, कई बार रिफ्रेश करना पड़ता है। पर अगर आप पीसी बंद करके बैठे हैं या Fyers को ऑन करके नहीं बैठे तो आपका ऑर्डर लग गया है, उसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। पर आप देखना चाहते हो तो कई बार आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा। तो मैं रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश करते के साथ ही देखिए जो नियरेस्ट था 23,200 था उसकी पुट उठाई क्योंकि हमने पुट सेलेक्ट कर रखा था। I hope आप समझ गए हो कि किस तरीके से नियरेस्ट काम करता है। पर मेरे ऑर्डर रिजेक्ट इसलिए हो रहे, मेरे पास बैलेंस नहीं है। तो मैंने आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया विदाउट क्लोज, जिसके अंदर कोई क्लोज नहीं हो रहा था। अब आ जाते हैं हम क्लोज पे। क्लोज के अंदर क्या होगा थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, पहले इस पे क्लिक करता हूं, क्लोज पे गया। अब इसके अंदर क्या होगा कि अगर हमारे पास पहले से कोई पोजीशन है, सपोज मानो मेरे पास कोई पुट पहले से ऐड है और मैं दोबारा इस क्लोज से बना रहा हूं एक कॉल, तो जितनी भी कॉल हो पुट हो डजेंट मैटर, सारी पोजीशन को ये क्लोज कर देगा और नई पोजीशन कॉल की लगा देगा। तो अगर आप without close use with close use कर रहे हो तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि आपके पास कोई पोजीशन एक्स्ट्रा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो सारी की सारी कट जाएगी। फिर आप बोलोगे कि सारी पोजीशन कट गई क्योंकि हमारे पास यहाँ स्ट्राइक प्राइस नहीं है। पर अगर आपके पास स्ट्राइक प्राइस है कि आप किसको क्लोज करना चाहते हो तो पर्टिकुलर वही चीज क्लोज होगी। उसके लिए आप रेगुलर ऑर्डर की वीडियो देख सकते हो कि एक पर्टिकुलर किसी चीज को क्लोज करना हो तो उसके लिए क्या यूज करते हैं। पर इसके अंदर तो सारी चीजें क्लोज होगी।
क्योंकि हमारे पास डायनेमिक स्ट्राइक प्राइस है, इसलिए हमने इधर स्ट्राइक प्राइस डाला ही नहीं। हमने बोल दिया जितनी भी पुरानी पोजीशन है उसे क्लोज करो और जो भी हम नया ऑर्डर लगा रहे हैं वो लगाओ। आई होप आपको पता चल गया होगा। Thank you for watching this video and bye.